नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है भाई आपके अपने पसंदीदा channel salute to farmer choice channel पर। किसानों के हौसले, किसानों को पसंद को हमारा सलाम है, जो बहुत ही बढ़िया काम कर रहे हैं किसान, उनको कार्य दिखाने का प्रयास हमारा। तो आजकल देखो NLM SCHEME के अंदर बहुत ही ज़्यादा चर्चा चल रही है, चर्चा में चल रही है, किसानों के लिए बहुत ही फायदेमंद जो स्कीम है उसकी चर्चा आज की वीडियो में करेंगे। तो आज की वीडियो में जिनका फार्म पास हो चुका है, पहली सब्सिडी भी आ चुकी है, राजस्थान और हरियाणा का पहला फार्म, जिनका मतलब पहला फार्म सौ प्लस पाँच का, तो उनकी पूरी जानकारी आज वीडियो में किसान साथी की जुबान से आपको बताएंगे भाई उनको कैसे पता चला और क्या क्या उनको परेशानियां उठानी पड़ी, तो इनकी सभी जानकारी आप।
राजस्थान हरियाणा का पहला। सौ प्लस पाँच का।
तो नमस्कार जी।
नमस्कार।
जी सर, अपना नाम और एक बार एड्रेस बता दो।
ये मेरा नाम महावीर है, गांव बास कालियासर, डिस्ट्रिक्ट झुंझुनू, राजस्थान है।
जी जी। तो सर पहले आप ये बता दो कि अपने को ये स्कीम की जानकारी कैसे मिली और फिर आपने कैसे कैसे अप्लाई करा और कितने दिन में आपका मतलब लोन मिल गया और कितने दिन में सब्सिडी। अंदर चलो, आप अंदर चल के थोड़ी छाँव में बात करेंगे।
ये 28 दिसंबर 2022 को दैनिक भास्कर में आया था ऐड NLM के बारे में।
जी। जी जी। हाँ।
फिर मैंने अप्रैल 2023 में ऑनलाइन करवाया था टोटल डॉक्यूमेंट करके।
जी। जी।
बाद में मेरा अगस्त के अंदर जाके फाइल बैक आ गई।
जी चलो, आवाज़ आ जाएगी, आप जहाँ भी चलोगे वहाँ से।
22 अगस्त 2023 को मेरी फाइल बैक आ गई थी। फिर मैंने जाके सितंबर लास्ट में दोबारा सबमिट किया था फार्म।
हाँ। जी आ जाओ सरपंच साहब, भीतर ही बात करना। चलो हाँ, बाहर थोड़ी धूप ज़्यादा है भाई। जी तो जैसे आपने पहले प्रोजेक्ट रिपोर्ट बनवाई, अप्लाई करवाया, वो पूरी प्रोसेस एक बार थोड़ी सी बारीकी से बता दो। मतलब जैसे आपको पता चला, आपने डॉक्यूमेंट्स तैयार करवाए।
पहले मैंने प्रोजेक्ट फाइल बनवाई झुंझुनू, वो मेरी हो गई इसी रिजेक्ट।
झुंझुनू, रिजेक्ट किस कारण से रिजेक्ट हुई?
वो यहाँ पे बनवाई थी, उनको पहले पता नहीं था कि क्या बनाना है।
जी। हाँ।
फिर मैंने किसी जानकार से नहीं ये संपर्क किया, पशुपालन विभाग के अधिकारी से, तो उन्होंने मेरे को डॉक्टर शंकरलाल जी खिचड़ के नंबर दिए, जो फिलहाल में उदयपुर में प्रोफेसर के पद पे है।
जी। जी। हाँ, प्रोफेसर, हाँ।
तो उन्होंने संपर्क किया, तो उन्होंने मेरे को बताया कि आप है ना हमारे पास ये डॉक्यूमेंट भेज दो और हम बना देंगे।
जी।
फिर उन्होंने तो मेरी प्रोजेक्ट फाइल बनाई और उन्होंने मेरी प्रोजेक्ट फाइल ऑनलाइन किया, अप्लाई किया।
अप्लाई करी थी, हाँ। हाँ।
उन्होंने अप्लाई करने के सात दिन बाद में मीटिंग बैठी जयपुर में, तो वहाँ पे मेरी फाइल पास होके झुंझुनू हॉस्पिटल में आ गई।
जयपुर में, जी। हाँ।
फिर झुंझुनू हॉस्पिटल वालों ने फ़ोन किया कि आपकी कोई NLM में फाइल लगी हुई है क्या?
जी।
तो उन्होंने, मैंने कहा लगी हुई है, तो कहा कि आपकी फाइल पास होके हमारे पास आ चुकी है।
आ चुकी, हाँ।
तो फिर उन्होंने एक बोर्ड भेजा मेरे मोबाइल पे कि ऐसा बोर्ड बना लो, हम विजिट करने के लिए आएंगे। फिर मैंने वो बोर्ड,
अच्छा अच्छा, मतलब सबसे पहले जो, अपने कौन विजिट करने के लिए आता है?
ये अपने झुंझुनू से नोडल अधिकारी,
नोडल अधिकारी, वो आपको पहले फोन करते हैं।
वो पहले फ़ोन करते हैं, वो टाइम देते हैं, इस टाइम को आएंगे, ये बोर्ड बना लो।
जी। तो हाँ। हम्म।
फिर जिस जहाँ पे अपने लोकेशन की पहले फोटो लगाई थी साइड के लिए, उसी जगह पे बोर्ड लगाना हो, वहाँ से है ना वो दोबारा लोकेशन खाली जगह की, खाली खाली जियो टैगिंग।
हाँ। अच्छा अच्छा। खाली जगह की, हाँ, खाली चेकिंग करके जाएंगे वो, जियो टैगिंग, जी।
उसके बाद जैसे आपने वो चेक करके चले गए, उसके बाद फाइल अपनी बैंक में पूछती है।
बैंक में पहुंची पंद्रह या बीस दिन के बाद में, तो बैंक से फ़ोन आया मैनेजर का कि आपकी एक फाइल आई हुई है।
जी। हाँ। जी।
तो मैं बैंक में संपर्क किया तो मैनेजर ने कहा कि ऐसी तो कोई स्कीम है नहीं हमारे पास कि इसमें आपका लोन हो जाएगा।
हाँ। हाँ। तो फिर उसके बाद आपने क्या कार्रवाई करी, वो कंप्लीट एक बार जानकारी आप आराम से बता दो पूरी हमारे दर्शकों जो NLM में मतलब लोन लेना चाहते हैं ना, कि उनको आपकी वीडियो देखने के बाद कोई प्रॉब्लम सामने नहीं आए।
फिर बैंक ने मेरे को पहले तो मना कर दिया कि आपका लोन नहीं होगा, ऐसी कोई स्कीम नहीं है।
ये जी। हाँ।
फिर मैंने कोई दूसरे, वो एक मुकेश जी सुथार हैं उदयपुर में पशुपालन विभाग में, उनसे संपर्क किया तो उन्होंने मेरे को एक दिल्ली से गाइडलाइन मंगा के दी NLM की, तो वो ले जाके मैंने मैनेजर को दी।
हाँ। जी।
मैनेजर ने कहा कि आप पंद्रह दिन का टाइम दे दो, हम तो इसको पूरी पढ़ेंगे, अगर ऐसी कोई स्कीम है तो आपका लोन कर देंगे।
हाँ। जी।
फिर लगभग दस दिन बाद में मैनेजर का फोन आया मेरे पास कि आपका लोन सैंक्शन कर दिया, पचास परसेंट पेमेंट उठा के शेड का काम चालू कर दो,
हम्म। कर सकते हो। तो मतलब मैं एक बात ये होगी कि इन सैड लो जो सेड जो बनाना है वो बैंक लोन मिलने के बाद ही बनाना है, और जो भी इसमें काम होगा वो तकरीबन सभी बैंक लोन से ही करना है, अपने खुद की पूंजी कुछ भी नहीं लगानी, वो दस परसेंट मार्जिन मनी लगानी है।
बाद में बनाना है, कुछ भी नहीं लगानी है, कुछ भी नहीं। हाँ वो वो तो लगानी है।
जी। तो अब जैसे बात करेंगे अपनी प्रोजेक्ट रिपोर्ट फाइल कितने की थी, कितने पशुओं के लिए थी?
सौ प्लस पाँच
सौ प्लस पाँच की। तो सौ प्लस पाँच के लिए आपने अप्लाई करा था, तो इसमें सेम ही कंडीशन रहती है ना कि भाई सब्सिडी कितनी रहती है और लोन कितना है इसमें?
अप्लाई किया था। हाँ हाँ सेम रहती है।
जी। तो सौ प्लस पाँच में आपने लोन कितना मिला और सब्सिडी कितनी आ चुकी है?
लोन मैंने करवाया था आठ लाख रुपए एसबीआई बैंक ब्रांच मलसीसर से, और सब्सिडी इसमें दस लाख रुपए।
जी। जी।
टोटल प्रोजेक्ट मैंने लगाया था पच्चीस लाख रुपए का,
दस लाख। अच्छा अच्छा।
और सात लाख रुपए मार्जिन मैंने खुद की दिखा दी, आठ लाख रुपए लोन करवा लिया।
जी। जी।
और बाद के अंदर मैंने शेड का काम चालू किया। जैसे मेरा शेड पचास परसेंट काम हुआ शेड का, उसके बाद में मैंने जयपुर फ़ोन किया था डॉक्टर बृजमोहन जी गोयल को कि सर मैंने शेड का काम चालू कर दिया है।
हाँ। जी। जी। हाँ।
तो उन्होंने कहा कि आप वीडियो भेज दो शेड का। मैंने वीडियो भेजा तो उन्होंने दो तीन दिन बाद में झुंझुनू से नोडल अधिकारी को भेज दिया विजिट करने के लिए।
जी। हम्म। अच्छा अच्छा।
जैसे वो विजिट करके गए उसके सात या आठ दिन बाद में मेरी अकाउंट में पहली किस्त सब्सिडी आ चुकी है।
हाँ। मतलब पहली सब्सिडी आपका लोन जैसे ही अपना फार्म बनाया वो चेक करके गए, उसके सात आठ दिन बाद चेक करने के बाद आ गई थी।
सात आठ दिन बाद में आ गई।
आ गई थी। तो अब जैसे दूसरी बात आती है बकरियां खरीदने की, तो अब जो बकरियां खरीदेंगे वो बैंक लोन से खरीदेंगे या सब्सिडी से?
सर वो तो अलग अलग बात है। मैंने तो है ना सब्सिडी और जो मेरा बाकी का लोन था वो दोनों मिला के बकरियां खरीदी है।
जी। हाँ। जी।
अब मैं दिसंबर लास्ट तक सौ प्लस पाँच करके ऋण का इंश्योरेंस करवा के और दूसरी सब्सिडी के लिए अप्लाई कर दूंगा तो पंद्रह जनवरी से पहले पहले फाइनल मेरी सब्सिडी आ जाए।
हाँ। इन ये इंश्योरेंस जरूरी है इसमें सर?
हाँ इंश्योरेंस जरूरी है। अभी तो पशुपालन अभी तो पशुपालन विभाग भी कह रहा है करने के लिए नहीं है, एक अपने यूनाइटेड कंपनी है जयपुर में, इसकी हेड ऑफिस है, वो कर रहे हैं।
तो ये किससे करवा सकते हैं? जी। हाँ। जी। कर रहे हैं, मतलब उनसे आप करवा सकते हैं।
हाँ करवा सकते हैं।
जी।
अपने एक साथ वाले ने करवाया है, कोई नवलगढ़ का है,
जी।
तो अपने जैसे अभी अ, चलो ये जानकारी होगी पहले प्रोजेक्ट रिपोर्ट एक ज़मीन की थोड़ी जानकारी और बता दो कि भाई जिसके पास ज़मीन है वो इसका फ़ायदा उठा सकता है या फिर जिसके पास ज़मीन नहीं है वो भी इस स्कीम का फ़ायदा उठा सकता है?
नहीं, कोई भी हो, ज़मीन हो चाहे मत हो, जैसे मान लो खुद के नाम ज़मीन है तो कोई दिक्कत नहीं है।
जी।
अगर माँ के बाप के नाम है तो पचास रुपये स्टाम्प पर सहमति पत्र लिखवा लो।
जी।
फिर भी अगर ज़मीन नहीं, नाम नहीं है तो दूसरे से सात साल से लेकर दस साल के लिए लीज पर ले लो।
पक्की लीज लेके।
पक्की लीज लेके रजिस्टर्ड लीज होनी चाहिए।
जी, उस पर मतलब काम अ, लोन ले सकते हैं मतलब?
हाँ, लोन ले सकते हैं।
जी, तो इसमें जैसे गारंटी मॉर्गेज भी कुछ माँगे आपने?
दस दस लाख रुपए के लोन तक तो कोई गारंटी है नहीं।
है नहीं।
ये मान के चलो कि दस लाख अगर ऊपर एक रुपया भी हो गया दस लाख से, तो बैंक पर है वो अगर गारंटी का पट्टा भी मांग सकती है, एफडी भी मांग सकती है।
हाँ। जी।
अगर वो मैनेजर चाहे तो बिना गारंटी भी कर सकता है।
हाँ। जी। तो सर हाँ।
और मे, मेरे इसके अंदर जितनी भी समस्या आई, क्योंकि नया नया काम था, बहुत समस्या आई, तो मेरा,
हुँ। हाँ, मतलब पहली पहली फ़ाइल पास हुई थी हरियाणा राजस्थान की आपकी?
हाँ ये पहली फाइल मेरी हुई थी।
हाँ।
और मेरे को जहाँ जहाँ भी इसमें दिक्कत आई तो डॉक्टर शंकरलाल जी खिचड़ और डॉक्टर मुकेश जी सुथार, वो उन्हें मेरा बहुत सपोर्ट किया।
जी। जी।
उनकी बदौलत मेरी ये फाइल सबसे पहले पास हुई।
पास हुई। और जैसे मतलब उन्होंने भाई जहाँ पर भी प्रॉब्लम आई उनके सॉल्यूशन उन्होंने टेम टेम पर बता दिया।
हाँ, उनके सॉल्यूशन से वो मेरे संपर्क में रहे, मैं उनके संपर्क में रहा।
जी।
वो मेरे से है बार बार में यही पूछते आपके कोई दिक्कत है क्या, दिक्कत है क्या। उन्होंने भी ये कर लिया कि इनकी पहली फाइल पास करवानी है।
जी, जी, जी। तो मतलब पहली फ़ाइल लगी थी तो पहली फार्म देखो पहली अ, मैं बता दूँ दोस्तों इनकी ये नहीं भाई पहली फ़ाइल भी इनकी लगी थी और पास भी इनकी हुई है। तो ये मत सोचना कि उन्होंने जै कोई जैक लगा के वगैरह-वगैरह नहीं, फ़ाइल इन्होंने पहले लगाई थी अ, अखबार में इश्तिहार देखा था उसके बाद इन्होंने अप्लाई करवा दिया था।
नहीं, इसमें कोई की अनुभव नहीं है, सिफारिश नहीं चलती है। जिसकी फाइल लगी है पहले आओ पहले पाओ के आधार पे ये
जी, तो सर अ, ये और पूछे महावीर जी आपसे कि जैसे ये कई बोलते हैं भाई इसमें स्कीम में लोन नहीं होता सिर्फ़ अप्लाई कर देते हैं। इस बारे में आप थोड़ा संतुष्ट करो हमारे किसान साथियों को कि भाई लोन मिलेगा, सब्सिडी मिलेगी, सब कुछ मिलेगा।
नहीं लोन होता है। इसके अंदर है ना, मान के चलो पहले लोन मिलेगा, लोन मिलने के बाद में सब्सिडी मिलेगी, क्योंकि मेरे को मिली है, मेरे को लोन भी मिला, सब्सिडी भी मिली है।
जी। जी। जी, सर थोड़ी ये बताओ जैसे भाई किसी में टाइम ज़्यादा लग जाता है, लेकिन ये तो मान के चलें कि किसान साथी कि जैसे भाई किसी ने अप्लाई कर दिया तो उसको अ, लोन अवश्य मिलेगा।
हाँ, लोन है उससे मिलेगा। कहीं
अगर कोई डॉक्यूमेंट्स में थोड़ी बहुत दिक्कत आ जाती है तो उसका सॉल्यूशन है इसमें?
देखो, इसमें यह है कि अगर कोई डॉक्यूमेंट की कमी रही तो फाइल चेक होगी तो वापस बैक भेजेंगे।
जी।
बैक आने के बाद में अपन जितनी जल्दी वापस सबमिट करवाएंगे डॉक्यूमेंट लगा के, उतनी जल्दी फाइल पास होगी।
हाँ। फ़ाइल पास हो मतलब अ, सीधा-सीधा अगर हम बात करें कि अगर फ़ाइल में कोई त्रुटि रह जाती है, तो ये नहीं कि आपकी फ़ाइल कैंसल होगी, आपको टाइम दिया जाएगा।
नहीं, कैंसिल नहीं होगी, टाइम दिया जाएगा।
जी।
और अपन जैसे ही ये मान के चलो कि कल मेरी फाइल बैक आई है, मेरी आई या किसी की भी आई है, कल आज या कल में भी अपने डॉक्यूमेंट लगा के वापस सबमिट करवा देते हैं, तो सात दिन के बाद में मीटिंग बैठती है, उस मीटिंग में उस फाइल को ले लेते हैं और उसमें उसको अगर डॉक्यूमेंट सही है तो उसको पास करके पशुपालन विभाग में भेज देंगे, डिस्ट्रिक्ट डिस्ट्रिक्ट पशुपालन विभाग में।
जी। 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 भेज देंगे। तो सर अ जी।
तो एक तो जैसे ये बता दिया आपने भैया ऐसे ऐसे करो, सबसे पहले और मैं थोड़ी सी जानकारी पूछूं, जैसे फार्म में एक तो आपने बता दी वे फाइल, एक तो आपको नोडल ऑफिसर का फोन आएगा कि भाई हम फार्म चेक करने के लिए आएंगे, उसके बाद अगर कोई त्रुटि आ जाती है ना तो वो फार्मर को कैसा पता चलेगा भाई इसमें ये कमी है?
हाँ अपने फ़ोन पे मैसेज आएगा, ईमेल भी आएगा।
मैसेज आएगा, ईमेल भी आएगा
अपन अपनी फाइल है ना मोबाइल नंबर लगा के ओटीपी लेके खोल के देख सकते हैं क्या कमी है।
जी, वो NLM की साइट पे, NLM उद्यम मित्रा पोर्टल की साइट पे जाके अपने मोबाइल नंबर लगा के आप देख सकते हैं कि फाइल की क्या कंडीशन है जी।
हाँ NLM की साइट पे क्या कंडीशन है।
तो ये दोस्तों जानकारी थी आज की महावीर जी के द्वारा, जिन्होंने राजस्थान का पहला फार्म और हरियाणा और राजस्थान का पहला फार्म इनका पास हुआ था। तो महावीर जी आपको सबसे पहले बहुत बहुत धन्यवाद, मुबारक हो कि आपका फार्म पहला पास हुआ, आपने सेट बना दिया। दूसरी बात है, जैसे महावीर जी मैं ये कहूंगा, जैसे आपने फार्म बनाने के बाद अभी जैसे अप्लाई सेकंड सब्सिडी के लिए अप्लाई कब करने वाले हैं?
मैं पंद्रह दिसंबर के पंद्रह दिसंबर से इकतीस दिसंबर तक दूसरी सब्सिडी के लिए अप्लाई कर दूंगा।
पंद्रह जी। तो इसमें ये और बता दो, जैसे ये आपने जो बकरियां ले रखी हैं, इनमें जैसे किसी ने सौ की बकरियों की फाइल लगाई है तो सौ बकरियों की एज और बता दो, ये सवाल कई साथियों का रहता है भाई कितनी उम्र की?
हाँ जी, इसमें बारह महीने से लेके है ना बकरी चलेगी। अगर बारह महीने से छोटी बकरी अपन अपन लेके आएंगे तो वो जयपुर से आएंगे चेक करने के लिए, वो पास नहीं करेंगे कि वो पैसे भी लग जाएंगे, इंश्योरेंस के भी लग जाएंगे, बाद में भी दोबारा बकरी खरीदनी पड़ेगी।
हाँ जी, खरीदनी पड़ेगी। तो मतलब एज होनी चाहिए बारह मंथ की तो कंपलसरी ऊपर होनी चाहिए।
बारह मंथ से ऊपर होनी चाहिए,
तो ये छोटे बच्चे हैं, ये काउंटिंग में नहीं आएंगे जी।
ये काउंटिंग में नहीं आएंगे।
तो और कोई जानकारी अगर किसान साथियों रह गई हो तो कमेंट कर सकते हैं, और मैं महावीर जी के नंबर मैं डिस्क्रिप्शन में लगा दूंगा, इनकी परमिशन पूछते हैं कि भाई लगा दे सर आपके नंबर, तो किसी भी साथी को अगर कोई प्रॉब्लम है, कोई जानकारी लेनी हो तो महावीर जी से आप संपर्क कर सकते हैं।
हाँ लगा सकते हो।
और अगर लोन लेने के बारे में जानकारी लेनी है, प्रोजेक्ट रिपोर्ट के बारे में जानकारी लेनी है, तो आप महावीर जी से संपर्क कर सकते हैं। मोबाइल नंबर डिस्प्ले पे मैं लगा दूंगा और डिस्क्रिप्शन में दोनों जगह लगा दूंगा। तो महावीर जी इतना टाइम दिया उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद जी।
आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आप इतना कीमती समय निकाल के हमारे फार्म पे आए।
जी तो अभी।